Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो कभी अपने माता पिता के खिलाफ नहीं जाती, मैं कभी अपने देश के खिलाफ नहीं जा सकता, वो हमारे खिलाफ चला गया है, क्या तुम उनके खिलाफ जा रहे हो। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी के खिलाफ जाने के बारे में बात करते हैं, इनको english में बोलने के लिए हम गो अगेंस्ट समवन इस फ्रेज का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी के खिलाफ चले जाना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद गो अगेंस्ट आता है और लास्ट में नाउन या फिर प्रोनाउन, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. और यहाँ पर ये जो गो है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि गोज, गॉन, गोइंग, वेंट। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो कभी अपने माता-पिता के खिलाफ नहीं जाती। She never goes against her parents. She never goes against her parents. मैं कभी अपने देश के खिलाफ नहीं जा सकता। I can never go against my country. I can never go against my country. वो हमारे खिलाफ जा रहा है। He is going against us. He is going against us. वो तुम्हारे खिलाफ चली जाएगी। She will go against you. She will go against you. मैं आप सबके खिलाफ नहीं जाना चाहता। I don't want to go against you all. I don't want to go against you all. अब वो दोनों एक दूसरे के खिलाफ चले गए हैं। Now they both have gone against each other. Now they both have gone against each other. उसे अपने परिवार के खिलाफ नहीं जाना चाहिए था। He should not have gone against his family. He should not have gone against his family. वो हमारे खिलाफ नहीं जाएगा। He will not go against us. He will not go against us. क्या तुम उनके खिलाफ जा रहे हो? Are you going against them? Are you going against them? क्या वो तुम्हारे खिलाफ चला गया? Did he go against you? Did he go against you? क्यों हमारे खिलाफ जा रहे हो? Why are you going against us? Why are you going against us? तुम हमेशा मेरे खिलाफ क्यों जाते हो? Why do you always go against me?
Why do you always go against me? अब एक सेंटेंस आपके लिए, तुम्हें उसके खिलाफ नहीं जाना चाहिए। इसको हम english में कैसे बोलेंगे यह आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।